डाल्टन के सिध्धान्द की विवेचना निम्निलिखित प्रकार से कर सकते हैं। सभी पदात पर्माणू से बने होते हैं। पर्माणू और विभाज्य सूक्ष्मतम काण होते हैं, जो रासायनिक अभिक्रिया में न तो बनते हैं और नहीं उनका विनाश होता है। किसी एक तत्व के पर्माणू का द्रविमान एवं रासायनिक गुणधर्म समान होते हैं। अलग अलग तत्व के पर्माणू परसपर छोटी पून संख्या के अनुपात में संयोग करके योगिक बनाते हैं। किसी भी योगिक में पर्माणू की सापेक्ष संख्या एवं प्रकार निश्चित होते हैं। डाल्टन का गुणित अनुपात नियम। डाल्टन ने देखा कि 3 ग्राम कार्बन 4 ग्राम ओक्सीजन के साथ संयोग करके कार्बन मोनो ओक्साइड बनाता है। और 3 ग्राम कार्बन 8 ग्राम ओक्सीजन के साथ संयोग करके कार्बन डाई ओक्साइड भी बनाता है। आठ ग्राम ओक्सीजन 4 ग्राम ओक्सीजन का दुबना है। इस तरह जब भी डालटन ने तत्वों के संयोग को विभिन अनुपातों में देखा तो पाया कि इनमें एक सरल गुणित अनुपात दिखता है। अर्थात हर बार परमाणू और विभाज्य है। इसे उन्होंने बाद में गुणित अनुपात नियम के रूप में प्रकाशित किया। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जब दो तत्व संयोजित होकर एक से अधिक योगिक बनाते हैं तब एक तत्व के साथ दूसरी तत्व के संयोग्त होने वाले द्रविमान छोटे पुर्णांकों के अनुपात में होते हैं। उपरिक्त उधारन से इसपस्ट है कि कार्बन ऑक्सीजन के साथ संयोग्त होकर दो प्रकार के योगिक कार्बन मोनो ऑक्साइड और कार्बन डाई ऑक्साइड बनाता है। और यहां ओक्सीजन के द्रविमान 4 ग्राम और 8 ग्राम जो कार्बन के निश्चित द्रविमान 3 ग्राम के साथ संयुक्त होते हैं एक सरल अनुपात 4 अनुपात 8 या 1 अनुपात 2 में होते हैं